गिंती की पुस्तक अध्याय चावतीस कनान देश के सिवाने फिर यहवाने मुसा से कहा इसराइलियों को यह आग्या दे कि जो देश तुम्हारा भाग होगा वह तो चारो ओर के सिवाने तक का कनान देश है इसलिए जब तुम कनान देश में पहुँचो तब तुम्हारा दखिनी प्रांत सीन नाम जंगल से ले एदों देश के किनारे किनारे होता हुआ चला जाए और तुम्हारा दखिनी सिवाना खारे ताल के सिरे पर आरंब होकर पश्चिम की ओर चले वहां से तुम्हारा सिवाना अक्रबिम नाम चड़ाई की दखिन की ओर पहुँच कर मुड़े और सीन तक आये और कादेश परने की दखिन की ओर निकले और हसरदार तक बढ़के अम्मोन तक पहुँचे फिर वह सिवाना अम्मोन से घुम कर मिस्र के नाले तक पहुँचे और उसका अंत समुद्र का तट ठहरे फिर पश्चिमी सिवाना महा समुद्र हो तुम्हारा पश्चिमी सिवाना यही ठहरे और तुम्हारा उत्तरिय सिवाना यह हो अर्थात, तुम महासमुद्र से होर पर्वत तक सिवाना बांधना, और होर पर्वत से हमात की घाटी तक सिवाना बांधना, और वह सदाद पर निकले, फिर वह सिवाना जिप्रोन तक पहुँचे, और हसरे नान पर निकले, तुम्हारा उत्तरिय सिवाना यही ठैरे, फिर अपना पुर्वी सिवाना हसरे नानक से शपाम तक बांधना और वह सिवाना शपाम से रिबला तक जो एन की पुर्व की और है नीचे को उतरते उतरते किन्ने रेत नाम ताल के पुर्व से लग जाए और वह सिवाना यर्दम तक उतर के सारे ताल के तक पर निकले तुम्हारे देश के चारो सिवाने यही ठेरे। तब मुसा ने इसराइलियों से फिर कहा जिस देश के तुम चठी डाल कर अधिकारे होगे और यहवा ने उसे साड़े नव गोत्र के लोगों को देने की आग्या दी है, वह यही है। परंतु रुबेनियों और गादियों के गोत्र तो अपने अपने पित्रों के कुलों के अनुसार अपना अपना भाग पाचुके हैं, और मनश्य के आधे गोत्र के लोग भी अपना भाग पाचुके हैं, अर्थात उन अढ़ाई गोत्रों के लिए लोग यरियों के पास ही य मुसा से कहा कि जो पुरुष तुम लोगों के लिए उस देश को बाटेंगे उनके नाम ये है, अर्थात एलियाजर याजक और नून का पुत्र यहोशु, और देश को बाटने के लिए एक-एक गोत्र का एक-एक प्रधान ठहराना, और इन पुरुषों के नाम ये है, अम्मिहूद का पुत्र शमुएल, बिन्यमिनी गोत्री किसलोन का पुत्र एलिदाद, दानियों के गोत्र का प्रधान, योगली का पुत्र बुक्की, युसुप्यों में से मनशेयों के गोत्र का प्रधान, एपोत का पुत्र हनियल, और एप्रेमियों के गोत्र का प्रधा परनाक का पुत्र एलिसापान, इस्साकारियों के गोत्रों का प्रधान, अज्जान का पुत्र पलतियल, और आशेरियों के गोत्र का प्रधान, शलोमी का पुत्र अहिहूद, और नक्तालियों के गोत्र का प्रधान, अमिहूद का पुत्र पदहेल, जिन पुरुषों को यहो बाटने की आग्या दी थी वे यही है